आज की इस वीडियो में बात करेंगे मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन यानी कि human value and environmental studies के मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 एमसीक्यू यानी कि most important question and answer के बारे में। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, यदि आपकी परीक्षा लगी है तो इस वीडियो को जरूर देख के जाइएगा। इस वीडियो से आपको 100 क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट मिलेंगे और साथ साथ में आपको और भी लाभ होंगे, क्योंकि इस वीडियो को लास्ट अगर आप देखेंगे तो उसमें मैं आपको ट्रिक्स और टिप्स भी बताऊंगा कि अगर आप बिना भी परीक्षा मतलब तैयारी के भी आप देने जा रहे हैं तो आप उसमें भी सफल हो सकते हैं। हाँ, आपने सही सुना, क्योंकि ये जो मैं ट्रिक्स है, ये टिप्स है, मैं काफ़ी छात्रों के ऊपर अप्लाई कर चुका हूं और सबको सफलता मिली है। अगर आप भी इस वीडियो को देखकर ही परीक्षा देने जा रहे हैं या सिर्फ थोड़ी बहुत तैयारी करके जा रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, गारंटी मैं आपको पास करा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये ह्यूमन वैल्यू का पेपर आप सभी को मालूम है कि BA BSc BCom के जो भी थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं जिनकी परीक्षा है उनके लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो चाहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया avadh university के छात्र हों या फिर ठीक है, अ, रोहिलखंड जिसको आप लोग बरेली यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, चाहे आप उसके छात्र हों, ठीक है, महात्मा ज्योतिबा फूले यूनिवर्सिटी, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी, उन सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, और अन्य यूनिवर्सिटी के लिए भी महत्वपूर्ण है जिनकी परीक्षा है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस किस डेट को मनाया जाता है। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, तो ध्यान से इसका उत्तर अगर मालूम है आप सभी को तो कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। ये कई बार परीक्षा में आ चुका है और आप सभी को मालूम भैया पर्यावरण आपके प्रश्न पत्र यानी पेपर का ही नाम है, तो सिंपल सा प्रश्न बनता है कि आएगा ही आएगा। तो पाँच जनवरी, सॉरी पाँच जून को, जनवरी बोल दिया, <laughs> जनवरी है ही नहीं, पाँच जून को ये मनाया जाता है, याद रखेंगे। कब मनाया जाता है? पाँच जून को। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, बहुत ही टॉप लेवल का, कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो याद रखेंगे, ठीक है, पाँच जून को। अगला प्रश्न है कि संविधान में पर्यावरण संरक्षण के प्रावधान किए गए थे, कितने प्रावधान किए गए हैं? ध्यान से सुनेंगे। संविधान जो हमारा है, जिसको हमारे किसने लिखा है संविधान, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप सभी को मालूम है, ठीक है। तो चलिए आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए संविधान किसके द्वारा लिखा गया, ठीक है। और संविधान में पर्यावरण संरक्षण के प्रावधान किए गए थे, किस सन में किए गए थे पर्यावरण के लिए, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए, 1976 में। याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर टॉप लेवल के क्वेश्चन हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। ये आप सभी के आगामी परीक्षा के लिए तो महत्वपूर्ण है, साथ साथ अगर आप आगे कुछ भी कंपटीशन की तैयारी या फिर किसी अन्य भी क्षेत्र में कुछ भी पढ़ाई कर रहे हैं या फिर तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी चीज़ के लिए भी ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संविधान में पर्यावरण संरक्षण के प्रावधान निम्नलिखित के तहत किए गए थे, किस अनुच्छेद के तहत किए गए थे? चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको उत्तर मालूम है। तो सही उत्तर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 48 ए और अनुच्छेद इक्यावन ए जी के अंतर्गत, ठीक है, इसका प्रावधान किया गया है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में लागू होने वाला पहला प्रमुख पर्यावरण संरक्षण अधिनियम था। ध्यान से सुनेंगे, भारत में लागू होने वाला सबसे पहला यानी कि सर्वप्रथम प्रमुख पर्यावरण संरक्षण, ठीक है, संरक्षण अधिनियम कौन था इन ऑप्शनों में से? तो ध्यान देंगे, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सही उत्तर हो जाएगा जल अधिनियम। ये सबसे पहले और सर्वप्रथम यही लागू किया गया था, फिर धीरे धीरे आगे जितने भी पर्यावरण, वायु और ध्वनि ये अधिनियम सब लागू किए गए हैं, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि वन संरक्षण अधिनियम वर्ष में, वन संरक्षण या फिर वन अधिनियम वर्ष में अधिनियम, ठीक है, अधिनियमित किया गया था किस सन में? क्वेश्चन ये कह रहा है कि वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित, ठीक है, अधिनियमित किया गया था, अधिनियमित किस सन में किया गया था? तो आपको वैसा ही उत्तर बताना, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा, ठीक है, कौन सा? 1980 में, यानी कि सी नंबर सही उत्तर होगा, 1980 में, ठीक है, ये अधिनियमित किया गया था। ओके, अगला प्रश्न है कि वन संरक्षण अधिनियम को छोड़कर पूरे भारत में फैला हुआ है, क्या फैला हुआ है? ध्यान से सुनेंगे, फिर से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रदेश को छोड़कर पूरे भारत में वन संरक्षण अधिनियम जो है वो फैला हुआ है, किस प्रदेश को छोड़कर? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, जम्मू और कश्मीर को छोड़कर भारत के सभी प्रदेशों में, ठीक है, वन संरक्षण, जो वन संरक्षण अधिनियम है ये फैला हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि वन अधिनियम के प्रावधानों के संरक्षण के लिए दंड निम्नानुसार कौन से हैं? यानी कि अगर आप मान लीजिए वन अधिनियम के प्रावधानों के संरक्षण के लिए या फिर इसके विरुद्ध अगर आप कोई कदम उठाते हैं तो आप उसके लिए दंड के हकदार होंगे। तो कौन सी धारा वहाँ पर लगाई जाती है? तो वहाँ पर धारा लगाई जाती है धारा थ्री ए, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके। साथ साथ में हम आपको हंड्रेड जो क्वेश्चन आंसर की जो हम आपको बता रहे हैं पीडीएफ देंगे, प्लस हमने जो महासंग्राम वीडियो कल बना दी थी 600 क्वेश्चन आंसर की, ठीक है, उसकी भी पीडीएफ हम आपको देने वाले हैं, लेकिन कैसे मिलेगी वो पहले देख लीजिए वीडियो, उसके बाद हम उसके बारे में भी आपको बताएंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है भैया कि वन अधिनियम में अधिकारियों और सरकारी विभाग द्वारा अपराध के तहत कौन सी धारा होती है, ठीक है, कौन सी धारा लगाई जाती है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप सभी को मालूम है। इसका सही उत्तर हो जाएगा धारा थ्री बी लगाई जाती है। अगला प्रश्न है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष में अधिनियमित किया गया था, किस सन में अधिनियमित किया गया था? तो उस सन का नाम है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, 1972। अगला प्रश्न है कि किसी क्षेत्र को, ठीक है, अभयारण्य या केंद्र सरकार का राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, प्रेषित करने की शक्ति वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस धारा के अंतर्गत आता है? ठीक है, तो इस धारा के अंतर्गत आता है, उस धारा का नाम है, ठीक है, धारा 38 यानी कि धारा 38। ओके, अगला प्रश्न है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, अ, किस अध्याय में शामिल है? ठीक है, तो उस अध्याय का नाम है अध्याय, ठीक है, सेवन, सेवन अध्याय में ये शामिल है, ठीक है, अधिनियम। अगला प्रश्न है कि वन्य जीव, अ, संरक्षण अधिनियम में शामिल है, किस खंड में शामिल है? ठीक है, तो बहुत ही सारे पॉपुलर क्वेश्चन प्रस्तुत हैं, ये जो है अगर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है तो बता सकते हैं, ठीक है। तो बारह नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, छाछठ, ठीक है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में छाछठ धाराएं शामिल हैं, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम वर्ष में अधिनियमित किया गया था, यानी कि ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण के लिए जो अधिनियम, ठीक है, लागू किया गया था या फिर अधिनियमित किया गया था, वो कौन सा सन है, कब से शुरुआत हुई। तो तेरह नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ चौहत्तर, यानी कि बी नंबर, ठीक है। कौन सा सही होगा? बी नंबर, याद रखेंगे, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन बताने का प्रयास कर रहे हैं। अगला प्रश्न है कि जल अधिनियम में शामिल है, मतलब कि जल अधिनियम में कौन सा अध्याय शामिल है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो वो शामिल है अध्याय एट, यानी कि अध्याय आठ। अगला प्रश्न है कि जल अधिनियम में कौन सा खंड है, ठीक है। तो ध्यान से इसका उत्तर सुनेंगे, यानी कि जल अधिनियम में कितने खंड हैं, ऐसा प्रश्न पूछ रहा है, ठीक है। उत्तर होगा सिक्सटी फोर, यानी कि चौंसठ खंड, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बोर्ड के कार्य नीचे दिए गए हैं, यानी कि केंद्रीय बोर्ड के जो कार्य हैं, ठीक है, किस धारा में दिए गए हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सोलह नंबर जो दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा धारा सिक्सटीन, यानी कि सोलह में, ठीक है। अगला है कि राज्य बोर्ड के कार्य नीचे दिए गए हैं, किस धारा में दिए गए हैं, ठीक है। तो राज्य, अभी ऊपर केंद्र की बात हो रही थी, अब यहाँ पर राज्य की बात हो रही तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, पैंतालीस, धारा पैंतालीस में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निर्देशन, निर्देश देने की शक्ति के तहत घोषित किया गया था कौन सा, कौन से धारा में इसके बारे में बात की गई है, ठीक है। निर्देश देने की शक्ति के तहत, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि धारा अट्ठारह में ये घोषित किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जल अधिनियम में संपूर्ण राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली को जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया किस धारा में, ठीक है। तो उस धारा का नाम है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न भी, सही उत्तर हो जाएगा धारा उन्नीस, ठीक है। अगला कि वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम, ये देखिए दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ठीक है, सॉरी सॉरी ये दूसरा है, ठीक है, वायु प्रदूषण है, ठीक है। वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम वर्ष में अधिनियमित किस सन में किया गया था, ठीक है। तो बीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ इक्यासी में। अगला प्रश्न है कि वायु अधिनियम में शामिल है, ठीक है, ठीक है, सात अध्याय, ठीक है, सही उत्तर सी नंबर। अगला वायु अधिनियम है, ध्यान से सुनेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, बी नंबर, ठीक है, वायु अधिनियम, ठीक है, चौवन खंड में है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि वायु अधिनियम में ध्वनि प्रदूषण को प्रदूषण के रूप में सम्मिलित किया गया था किस सन में, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो हज़ार, सन दो हज़ार में, ठीक है। अगला है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि एपीए में कितने अध्याय शामिल है, ठीक है। तो एपीए में जो अध्याय शामिल है उनकी जो संख्या है वो है ठीक है, चार। अगला कि एपीए में शामिल है कितने खंड, ठीक है, या फिर धाराएं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छब्बीस का, ठीक है, ध्यान रखेंगे सी नंबर, यानी कि छब्बीस धाराएं शामिल है। अगला है कि एनजीओ का मतलब क्या होता है, तो एनजीओ आपने नाम तो सुना होगा, ठीक है, एन और जीओ, ठीक है, आपने यूट्यूब इंस्टाग्राम पे आप लोगों ने दे रखा होगा किसी एनजीओ के माध्यम से लोगों की मदद और हेल्प की जाती है, ठीक है, वो चाहे फाइनेंशियली हेल्प हो या फिर किसी और माध्यम से हेल्प हो, कुल मिला के हेल्प की जाती है। तो एनजीओ का जो मतलब होता है याद रखेंगे, ठीक है, गैर सरकारी संगठन, ठीक है, जो कि सरकारी नहीं होता, गैर सरकारी संगठन होता। अगला प्रश्न है भैया कि विश्व में महिलाओं की जनसंख्या लगभग कितनी है? विश्व में महिलाओं की जनसंख्या लगभग कितने, अगर भाग में डिवाइड किया जाए तो एक चौथाई है एक, ठीक है, या फिर एक पांचवा हिस्सा है, फिर एक तिहाई हिस्सा है, फिर आधी है। तो ज़्यादा जो आंकड़ों के मुताबिक ये पता चला, ये आंकड़ा हमेशा बदलता भी रहता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा अट्ठाईस का ए नंबर, ठीक है, आधा, यानी कि आधे में महिलाएं हैं और आधे में अन्य चीज़ें। यहाँ पर विश्व में महिलाओं की जनसंख्या लगभग आधी है ये बताया जा रहा है, यानी कि आधा, ठीक है, और ये हमेशा फ्लक्चुएट होता रहता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला है कि साक्षर यानी कि जो शिक्षित महिलाएं हैं इसमें मदद कर सकती हैं, ठीक है, किस चीज़ में। और उनतीस नंबर का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भैया शिशु की मृत्यु दर को कम कर सकती है अगर साक्षर यानी कि शिक्षित महिला तो जनसंख्या वृद्धि को भी कम कर सकती हैं। महिलाओं, ठीक है, महिला बच्चों को शिक्षा को बढ़ावा दे सकती हैं अगर वो महिला शिक्षित है तो, ठीक है, यानी आप सभी को मालूम है कि अगर वो लिमिटेड ही, ठीक है, बच्चे अगर मान लीजिए कि मान लीजिए कि वो प्लानिंग करेगी लिमिटेड बच्चों के लिए तो फिर भाई इसमें बहुत ज़्यादा मदद होगी, साथ साथ में वो बच्चों को बढ़ावा देगी पढ़ने के लिए, तो ये भी बहुत सारी मदद करेंगी। तो ये सब होती साक्षर महिलाओं की क्वालिटी और साक्षर जो होती है शिक्षित महिलाएं उनकी विशेषताएं, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी। एनजीओ का फुल फॉर्म क्या है? तो एनजीओ का फुल फॉर्म अगर आपको मालूम है तो बेशक आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। तीस नंबर का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, गैर सरकारी संगठन। अगला प्रश्न है कि ध्यान से सुनेंगे कि गैर डिनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया का चयन करें, यानी कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है गैर, ठीक है, डिना, ठीक है, डिनाइट्री, डिनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, ठीक है, इसका संबंध किससे है, फिर किसके लिए चयन किया जाएगा, ठीक है। तो ये है बेसिलस रेमोसस से इसका संबंध है या उसके लिए चयन किया जाएगा, सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ जिसको बोलते हैं महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, किस क्षेत्र में? तो चलिए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम तो सही उत्तर इसका बताएंगे। बत्तीस नंबर प्रश्न दिख रहा है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, पर्यावरण नीति तैयार करने में, ठीक है। हालांकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में भी आ चुका है, ठीक है। एनजीओ से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। पर्यावरण नीति तैयार करने में, ठीक है, इनकी बहुत बड़ी रोल है और बहुत बड़ा भूमिका है गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ का, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया पर एक पर्यावरण नीति कब सकारात्मक परिणाम प्राप्त करती है? ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है इसका, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। जब नीति स्थानीय मुद्दों को संबोधित करती है, ठीक है, तो उसका सकारात्मक रिजल्ट निकलता है, ठीक है, ओके। और अगला प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सभी के एग्जाम के लिए। क्वेश्चन ये कह रहा है कि भैया उस प्रजाति का नाम क्या है जो एक नंगे क्षेत्र पर आक्रमण करती है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अग्रणी प्रजातियां, ठीक है। तो उस प्रजाति का नाम है अग्रणी प्रजातियां, ठीक है, जो एक नंगे क्षेत्र पर आक्रमण करती हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैविक झिल्ली, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड और ठीक है, सेलुलर ऊर्जा हस्तांतरण प्रणाली का एक प्रमुख घटक है, कौन सा है इन ऑप्शन में से, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वो है फास्फोरस। याद रखेंगे कौन सा, फास्फोरस। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे, ठीक है, जे रॉर्क में अग्रणी समुदाय माना जाता है, ठीक है। तो आपको बताना सही उत्तर का कौन सा होगा इन ऑप्शनों में से, किस चीज़ को माना जाता है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, लाइकेन। ध्यान रखेंगे सही उत्तर क्या हो जाएगा, लाइकेन। अगला प्रश्न है कि एक बंजर क्षेत्र, ठीक है, जिसको चट्टान भी बोलते हैं, पर शुरुआती बसने वाले कौन से हैं इन ऑप्शनों में से। तो आपकी जानकारी के बता दें, एक बंजर और जहाँ पर चट्टाने हैं, ठीक है, वहाँ पर शुरुआत में रहने वाले, बसने वाले इनमें से कौन से हैं, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, काफ़ी पॉपुलर है, कई बार आ भी चुका है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका अगर आपको मालूम है तो ज़रूर बताएंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी हो जाएगा, ठीक है, लाइकेन, ठीक है, ओके। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि कौन सा समुदाय एक आवास में उत्तराधिकारी शुरू करता है, ठीक है, तो वो कौन सा समुदाय है, उस समुदाय का नाम बताना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वो है पायनियर समुदाय। ए नंबर सही उत्तर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया पादप अनुक्रम में अंतिम अस्थायी समुदाय क्या कहलाता है, ठीक है, पादप अनुक्रम में अंतिम यानी कि लास्ट का जो समुदाय है वो क्या कहलाता है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए इसका सही उत्तर अगर आपको मालूम है तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में। आपको डी नंबर तो दिख ही रहा है ना, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, चरमोत्कर्ष समुदाय, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न आपको दिख रहा होगा भैया कि अग्रणी और, ठीक है, चरमोत्स, ठीक है, चरमोत्कर, ठीक है, चरमोत्कर्ष समुदाय के बीच मध्यवर्ती समुदाय को क्या कहा जाता है, फिर क्या कहते हैं, ऐसा भी प्रश्न हो सकता है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसको हम लोग कहते हैं क्या, सेरल समुदाय, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक खाद्य श्रृंखला में, ठीक है, ट्रॉफिक स्तर जो पर्यावरण और जीवित जीवों के बीच विभिन्न सामग्रियों को चक्रित करता है, उसको किसके द्वारा गठित या उसकी किसके द्वारा उसकी योजना बनाई जाती है, फिर गठित की जाती है, फिर गठन किया जाता है। तो चलिए सही उत्तर अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दिया करें, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी, यानी कि ठीक है डिंगपोजर। अगला प्रश्न है कि रेत पर पारिस्थितिकी उत्तराधिकार क्या है, ठीक है। तो रेत पर पारिस्थितिकी, ठीक है, उत्तराधिकार जो है वो है साय मोसेरे, ठीक है, साय मोसेरे। सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, ए नंबर। क्या हो जाएगा, ए नंबर, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पायनियर से चरमोत्कर्ष समुदाय तक पारिस्थितिकी उत्तराधिकार में बायोमास होगा, कम होगा, बढ़ा होगा या फिर घटा होगा, क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वो लगातार वो वृद्धि करेगा, ठीक है। सही उत्तर क्या हो जाएगा, लगातार वृद्धि करेगा। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि भैया फास्फोरस आमतौर पर किस पारिस्थितिकी तंत्र में वर्ष के निश्चित समय पर एक सीमित कारक बन जाता है, ठीक है, तो वो बन जाता है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र। क्या बन जाता है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र। सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भैया पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में से कौन चक्रीय प्रवाह के बजाय, ठीक है, एक तरफा प्रवाह प्रदर्शित करता है, मतलब कि एक तरफा बहता है, ठीक है, प्रवाह करता है, तो वो कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर मालूम है तो। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए, यानी कि पोटेशियम। ओके, अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र भौगोलिक स्थिति और वर्षा पर निर्भर विविधताओं को नहीं दिखाता है, ठीक है, तो उसका कौन, वो कौन सा तंत्र है? तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा सही उत्तर, रेगिस्तान पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, सही उत्तर सी नंबर। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन कार्बन चक्र के हमारे कार्बन चक्र के हमारे परिवर्तन के बारे में एक प्रमुख चिंता का विषय नहीं है, ठीक है, तो जो चिंता का विषय नहीं है वो है अगर, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग जारी रही तो ग्रीनलैंड और अंटार्कटिक, ठीक है, अंटार्कटिक की बर्फ के पिघलने की आशंका है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ध्यान देंगे, ठीक है आप सभी।
स्टूडेंट थोड़ी मिस्टेकिंग हुई, हम फिर से क्वेश्चन पे फोकस करते हैं, दो क्वेश्चन पहले से, ठीक है। दो क्वेश्चन जो पहले के ऊपर थे, अभी हम यहाँ पर पहुँच गए थे, दो क्वेश्चन आगे, लेकिन हम यहाँ से शुरू करेंगे फिर से फास्फोरस से, ठीक है। तो फास्फोरस आमतौर पर किस पारिस्थितिकी तंत्र में वर्ष के निश्चित समय पर एक सीमित कारक बन जाता है, ठीक है, वो कौन सा तंत्र है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताना अगर मालूम है तो, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र। ओके, अगला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा, कौन चक्रीय प्रवाह के बजाय एक तरफा प्रवाह, ठीक है, प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, वो कौन सा हो जाएगा, सही उत्तर इसका सही उत्तर सी नंबर हो जाएगा। कौन सा सी नंबर, वो है मुक्त ऊर्जा, याद रखेंगे मुक्त ऊर्जा। बाय डिफॉल्ट मैंने आपको गलती से पोटेशियम बताया था, मुक्त ऊर्जा होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र भौगोलिक स्थिति और वर्षा पर निर्भर विविधताओं को नहीं दिखाता है, ठीक है, कौन सी विविधताओं को नहीं दिखाता है, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा सही, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। ये नहीं यहाँ पर हमको लगा है तो हमने रेगिस्तान कर दिया, तो हम हमें क्वेश्चन फिर से ध्यान दिया, नहीं दिखाता है, ठीक है। तो ये समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र सही उत्तर होगा, ए नंबर सही होगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन कार्बन चक्र के हमारे परिवर्तन के बारे में एक प्रमुख चिंता का विषय नहीं है, ठीक है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नंबर, ठीक है। उच्च सल्फर ईंधन का उपयोग बिजली संयंत्रों द्वारा किया जाता है क्योंकि वे कम सल्फर ईंधन की तुलना में कम महंगे होते हैं, ठीक है। तो सही उत्तर ये हो जाएगा, ओके। अब अगला प्रश्न है कि घास के मैदान के परितंत्र में निम्नलिखित में से किसका मूल्य, ठीक है, उच्चतम होने की उम्मीद है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। सकलन उत्पादन जीपी की, ठीक है, उच्चतम मतलब कि मूल्य उच्चतम होने की उम्मीद है, तो सही उत्तर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि विश्व के ताजे जल का लगभग, ठीक है, सत्र सत्रहवां भाग किसमें निहित है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो सही उत्तर इसका अगर आपको मालूम तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ध्रुवीय बर्फ, ठीक है, क्या हो जाएगा, ध्रुवीय बर्फ। अगला प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया पारिस्थितिकी पिरामिड के निर्माण में किसके उपयोग शामिल नहीं है, ठीक है। तो ध्यान देंगे जिसके उपयोग नहीं शामिल वो ताज़ा वजन के, ठीक है, जो एलिमेंट्स हैं या फिर जो उपयोग हैं वो शामिल नहीं है ताज़ा वजन के, ठीक है। सही उत्तर सी नंबर हो जाएगा, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कुल वैश्विक कार्बन का लगभग सत्रहवां भाग किसमें पाया जाता है। तो ध्यान सुनेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, महासागर में। कहाँ पर पाया जाता है, महासागर में। सी नंबर सही, सही, सही होगा, ठीक है उत्तर, ओके। अगला कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में लगभग, सॉरी, निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में एक तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में एक से अधिक पोषी अवतर होते हैं, ठीक है। तो उनकी जो संख्या आप लोगों को बताना है या फिर आपको बताना है कि कौन से अधिक पोषी स्तर होते हैं? ठीक है, तो ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर। सही उत्तर इसका होगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में एक तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में एक से अधिक दोषी स्तर होते हैं? तो मछली होते हैं। ठीक है, या आप सभी को मालूम है। अगला प्रश्न है कि आप उस बायम को क्या कहते हैं जिसका शाकाहारी और अपघटक उपभोग कर सकता है? ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे? तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो सही उत्तर इसका। उसको कहेंगे हम लोग, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, उसको कहेंगे शुद्ध प्राथमिक उत, ठीक है, उत्पादकता, शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि ऊर्जा में पिरामिड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है जबकि अन्य तीन सही हैं? ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नंबर। ठीक है, आकार या आकार से उल्टा है। ओके, ये एक कथन जो है ये एक गलत है, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है कि हाइड्राक और जेरोक दोनों उत्तराधिकार किस ओर ले जाते हैं? ठीक है, मध्यम पानी की स्थिति की ओर, जेरिक स्थिति की ओर, किस किस चीज़ की ओर ले जाते हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ये जो ले जाते हैं वो ले जाते हैं मध्यम पानी की स्थिति की ओर। ठीक है, अगला कि घास के मैदान में खरगोश द्वारा नए कार्बनिक पदार्थ के बनने की दर क्या कहलाती है? ठीक है, तो उफ दर को हम लोग कहेंगे, ठीक है, माध्यमिक उत्पादकता। सही उत्तर इसका हो जाएगा बी नंबर। याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला खाद्य जाले से विभिन्न होते हैं, इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, लेकिन इसका उत्तर जान लेते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ए नंबर। ठीक है, खाद्य श्रृंखला एक एकल अनुक्रम है जो एक समुदाय में, ठीक है, कौन खाता है। और दूसरा हो जाएगा जो सही, वो खाद्य जाले खाद्य श्रृंखलाओं के बीच जटिल अंतर्क्रिया का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये दोनों सही होंगे, इसलिए सही उत्तर इसका ए नंबर होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि किसकी रिहाई में सूक्ष्म जीवों की सहायता से खनिजकरण है। ठीक है, तो इस प्रश्न को इतना महत्वपूर्ण इसलिए इग्नोर ही कर देंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि बायोमास का उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में पाया जाता है? तो कहाँ पर पाया जाता है, चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। उत्तर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, समुद्री, ठीक है, यानी कि समुद्र में। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा या फिर कौन निर्माता नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक निर्माणकर्ता नहीं, एक तरीके से बोल सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही उत्तर आप लोग को बताना, सही उत्तर इसका हो जाएगा बी नंबर, वो है अग्रिक्स। ठीक है, अगला प्रश्न है कि संख्याओं का पिरामिड है कौन सा? इन ऑप्शनों में से संख्याओं का पिरामिड कौन है? ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी नंबर होगा सही उत्तर। ठीक है, यह या तो सीधा या फिर उल्टा। ठीक है, संख्याओं का पिरामिड है या तो सीधा या तो उल्टा। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है कि परिस्थिति, ठीक है, परिस्थितिक उत्तराधिकार के परिणाम स्वरूप समुदाय में कौन से परिवर्तन होते हैं? तो ध्यान देंगे, जो परिवर्तन होते हैं वो होते हैं व्यवस्थित और अनुक्रमिक, ठीक है। तो इस प्रकार आप तैयार कर लेंगे। और भी इसमें कुछ क्वेश्चन दिए गए जिनको आपको तैयार कर लेना, पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको Telegram और व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे। और कोई खास क्वेश्चन नहीं है, बस इतने ही है, ठीक है। और एक क्वेश्चन लास्ट वाला इंपॉर्टेंट जिसको हम बता दे रहे हैं उत्तर, ध्यान से सुन लीजिए। गैसीय प्रकार के जैव भू रासायनिक चक्र के लिए जलाशय मौजूद हैं, ठीक है, कहाँ पर, वायुमंडल में या फिर कहाँ पर उपलब्ध हैं या फिर कहाँ पर मौजूद हैं, उसके बारे में बताना है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न, इसके बारे में हम आपको बता दे रहे हैं, ध्यान से सुन लीजिए इसका उत्तर। और ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ भी चुका है, ठीक है, ओके। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा बी नंबर, यानी कि वायुमंडल में, ठीक है, मौजूद है। तो इस प्रकार आप इन सभी प्रश्नों को तैयार करके जाएंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और जो मैं आपको ट्रिक्स और टिप्स बताने की बात कर रहा था, जैसे कि एक क्वेश्चन है, ठीक है, मान लीजिए सबसे पहले तो पेपर देने जाएंगे तो सभी प्रश्नों को पढ़ लीजिएगा, जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको हंड्रेड परसेंट मालूम है कि यही होगा उसको टिक कर लीजिएगा बेशक। उसके बाद जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा वो आप वाला लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि भैया निम्नलिखित में से जैव भू रासायनिक चक्रों में से किस में, ठीक है, श्वसन के कारण हानि नहीं होती है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, आपको नहीं मालूम इसका उत्तर, तो आप लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे जिसमें उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी दिया गया होगा, ठीक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। जितने भी क्वेश्चनों के लास्ट वाले ऑप्शन में डी नंबर में उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, ये वाला ऑप्शन दिया गया है, सिर्फ और सिर्फ को यही वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, क्योंकि आपकी परीक्षा में ज़्यादातर क्वेश्चन जो देखने को मिलेंगे वो उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी वाले देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप सभी इसी पे टिक कर दीजिएगा, क्योंकि लगभग प्रश्नों का सही उत्तर यही होता है, ठीक है। तो इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको परीक्षा में सफलता मिल जाएगी। टॉप तो नहीं कर पाएंगे लेकिन पासिंग मार्क आपको जो होते हैं पैंतीस से, ठीक है, चालीस नंबर वो आपको पक्का मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये वाली ट्रिक्स अपनाइएगा और जितने भी प्रश्न दिए जाएंगे परीक्षा में उन सभी का उत्तर देकर आइएगा, कोई माइनस मार्किंग है नहीं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। और हाँ, हमारी जो छो जो छः सौ यानी कि सिक्स हंड्रेड क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ है उसको भी अगर आपको लेना है तो आप हमें मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप Telegram पे, तो उसको हम आपको दे देंगे। बोल दीजिएगा कि सर हमें छः सौ क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ चाहिए तो हम आपको दे देंगे, ठीक है। बाकी ये भी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछे। एक और नई वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।